हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस नए वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं Bajaj Finserv consumption fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा ये जो NFO है इसका लॉन्च डेट क्या है, इन डेट क्या है, ये NFO आपके म्यूचुअल फंड में कब अलॉटमेंट किया जाएगा, इसकी एनएवी की प्राइस, साथ ही साथ इनका एक्सपेंस रेशियो, एग्जिट लोड, इसके अंदर किस तरीके का स्टॉक होल्डिंग देखने को मिल सकता है और इसका एनुअल रिटर्न, सारा कुछ जानकारी कंप्लीट इसी वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। Bajaj Finserv consumption fund direct growth ये एक काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। ये जो NFO है इसका लॉन्च डेट है 8 नवंबर 2024 और इन डेट है 22 नवंबर 2024, यानी कि इन टाइम पीरियड के बीच में कोई भी इन्वेस्टर अगर इस NFO के अंदर इन्वेस्टमेंट करता है तो फिर ठीक है। ये NFO आपके म्यूचुअल फंड में जो डैशबोर्ड में शो होगा, यानी कि ये NFO आपके म्यूचुअल फंड में जो अलॉटमेंट किया जाएगा वो किया जाएगा 29 नवंबर 2024 को। और जैसे कि न्यू फंड ऑफर का एनएवी रहता है 10 रुपया, इसमें भी सेम है। अगर आप इस तरीके का म्यूचुअल फंड रिव्यू देखना पसंद करते हैं तो एक हमारा मेन चैनल है जो कि अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो एक बार जरूर आप इस चैनल को विजिट कीजिएगा। इसमें मैंने काफी अच्छी अच्छी mutual fund review video upload करके रखा हूँ। एक्सपेंस रेशियो के बारे में बात करें तो इनका एक्सपेंस रेशियो का डाटा अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन हम एक इसी तरीके का म्यूचुअल फंड को लेकर के इसकी डाटा निकालने की कोशिश करेंगे। एग्जिट लोड की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा 3 महीने के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको 1% का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करें तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. Tax implication की बात करते हैं तो इसमें जो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आपको देना है वो देना है 20% और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 12.5% का टैक्स पेमेंट करना है। अगर कोई भी इन्वेस्टर इस NFO के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो फिर मिनिमम लमसम आपको 500 रुपये का करना होगा और अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे तो 500 रुपये से आप अपना एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं। इनके fund house and investment objects की बात करें तो बजाज फिनसर्व म्यूचुअल फंड का जो टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है वो है बारह हजार दो सौ बासठ करोड़ का। Bajaj Finserv consumption fund direct growth ये एक अदर म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया बजाज फिनसर्व म्यूचुअल फंड की तरफ से। निमेश चंदन अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है बारह हजार दो सौ तिरसठ करोड़ का और लेटेस्ट ने भी है 10 रुपया। Bajaj Finserv consumption fund direct growth ये काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसे मिनिमम एसआईपी अमाउंट 500 रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम भी 500 रुपये का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा 3 महीने के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको 1% का एग्जिट लोड देना होगा। और इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करें तो इसका फंड बेंचमार्क है Nifty India consumption total return index. तो अभी सबसे पहले हम लोगों ने डिस्कस किया Bajaj Finserv consumption fund NFO का ओवरव्यू। इसमें जो जो चीज़ें छूट रही है जैसे इनका एक्सपेंस रेशियो, इनका एग्जिट लोड, साथ ही साथ इसके अंदर किस तरीके का स्टॉक होल्डिंग देखने को मिल सकता है और इसका एनुअल रिटर्न, ये सारी चीज़ें हम एक इसी तरीके का कंजप्शन म्यूचुअल फंड को लेकर के डाटा निकालने की कोशिश करते हैं।
यहाँ पे जो हमने म्यूचुअल फंड सेलेक्ट किया है वो है SBI consumption opportunity fund direct growth. ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि थीमेटिक कैटेगरी के अंदर आता है और ये काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया वो पैंतीस पॉइंट आठ तीन परसेंट का रिटर्न है। तीन साल की बात करें तो तीन साल में तेईस पॉइंट जीरो नौ परसेंट का रिटर्न दिया है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करें तो पाँच साल में तेईस पॉइंट सात तीन परसेंट का रिटर्न है और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो इनका एनुअल रिटर्न है अठारह पॉइंट चार आठ परसेंट का। तो क्या हमें bajaj finserv consumption fund के अंदर अगर हम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो एनुअल रिटर्न अठारह उन्नीस बीस परसेंट का देखने को मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा? उतना तो आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि बजाज फिनसर्व जो असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है अभी काफ़ी नया है मार्केट में, तो उनको थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो इनका जो है bajaj finserv consumption fund का जो आपको एनुअल रिटर्न देखने को मिलेगा वो चौदह से पंद्रह परसेंट का एनुअल रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। अगर कोई इन्वेस्टर इस nfo के अंदर लमसम इन्वेस्टमेंट करता है तो पहले एक साल में उसको बीस से पच्चीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिल जाएगा लमसम में पहले एक साल में। स्टॉक होल्डिंग की बात करते हैं तो किन किन सेक्टर पे आपको स्टॉक होल्डिंग देखने को मिल सकता है बजाज फिनसर्व में, तो consumer staples, service, consumer discretionary, automobile, textile, communication और अदर्स, इन सेक्टर पे आपको स्टॉक होल्डिंग देखने को मिल जाएगा। एक्सपेंस रेशियो के ऊपर बात करें तो इनका जो एसबीआई का एक्सपेंस रेशियो है वो है जीरो पॉइंट नौ जीरो का। तो आपको जो है बजाज फिनसर्व में इनसे थोड़ा सा ज़्यादा जीरो पॉइंट नाइन से लेकर के करीब एक परसेंट के आसपास आपको एक्सपेंस रेशियो देखने को मिलेगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया bajaj finserv consumption fund nfo के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।